WORLD CUP के सिलेक्शन के लिए पुश करना है इसको, शाबाश। दिमाग में चल रहा है, दिमाग में चल रहा है इसके WORLD CUP, WORLD CUP चल रहा है, WORLD CUP.
दोस्तों, RCB और मुंबई के बीच खेले गए मैच में जब dinesh karthik तूफानी बल्लेबाजी कर रहे थे तो उसी वक्त rohit Sharma उनके साथ मजे करते हुए दिखाई दिए। जी हां दोस्तों, मुंबई और RCB के बीच खेले गए बेहद ही रोमांचक मुकाबले में मुंबई ने RCB को बड़ी ही आसानी से 7 विकेट से हरा दिया। लेकिन दोस्तों, जब RCB की बल्लेबाजी के दौरान dinesh karthik 200 से भी अधिक की स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी कर छक्के चौके लगा रहे थे तो rohit Sharma उनके पास जाकर यह कहते हुए दिखाई दिए कि WORLD CUP का साल है, इसके दिमाग में WORLD CUP चल रहा है। इसके बाद dinesh karthik भी रोहित के पास जाकर उनसे कुछ कहते हुए दिखाई दिए। देखते ही देखते रोहित की ये वॉइस STUMP MIC में रिकॉर्ड हो गई और ये वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पर काफी तेजी से वायरल हो रही है। लेकिन दोस्तों, इस मैच में RCB की शर्मनाक हार की सबसे बड़ी वजह क्या रही, हमें कमेंट करके जरूर बताएं।